मुंबई के कुर्ला इलाके में एक 20 साल की लड़की से रिप के बाद हत्याखा संसनी खेज मामला सामने आया है पुलिस के मुताबिक ब्रस्पतिवार के शाम में 13 मंजले इमारत की टेरिस पर कुछ लड़के वीडियो शूट करने के लिए गए थे मगर तभी उन्होंने 20 साल की लड़की की डेड बोडी वहाँ पर देखी हलाकि ये डेड बोडी कई दिन की हो गई थी और काफी खराब इस्थिती में थी विनोवा भावे नगर पुली स्टेशन ने इस बोडी को अपने कबजे में लेकर पोस्ट मॉटम के लिए भेद दिया था और पोस्ट मॉटम रिपोर्ट आने के बाद पता चला कि इस लड़की के साथ पहले रेप किया गया उसके बाद उसकी हत्या किये गई थी हाला कि अभी तक इस मिलित्तका की पहचान नहीं हो पाई है पुलीस ने इस पूरे रेप और हत्या के मामले में आईपीसी की धारा 376-302 के तहत मामला दर्श किया है और आगे की जाश परताल की जा रही है तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहे हैं प्रहाटेंग्स